उसने क्या किया कि जो एस स्टेन हीट किल्ड था इससे तीन चीजें निकाली, डीएनए निकाला, आरएनए निकाला और प्रोटीन। कि मतलब ये जो बीमारी है ये किसकी वजह से हो रही है?
Hello everyone, this is Danish Raza और हम लोग हैं यहाँ पर Intelligence Career Institute के साथ में, जो कि अपना ही सबका इंस्टीट्यूट है। तो जल्दी से ज्वाइन करें बेटा, और आज अपन लोग न्यूमेरिकल कराएंगे एक्सरसाइज वन पार्ट वन के। एक्सरसाइज वन पार्ट वन के न्यूमेरिकल कर रहे हैं हम लोग आज, तो जल्दी से ज्वाइन करें और स्टार्ट करते हैं नया टॉपिक कल से।
तो माइस तो उनको ये बात समझ में आई कि जो भी कैरेक्टर ट्रांसफर हो रहे हैं वो डीएनए की वजह से हो रहे हैं। डीएनए बीमारी वाला आया है तभी जो है सबको कर रहा है।
जल्दी से आ जाए सब लोग, एक दूसरे को लिंक शेयर करते रहें या फिर अपना बताते रहें इंटेलिजेंस के बारे में, क्योंकि हम लोग आपके लिए बहुत कुछ करने की कोशिश कर रहे हैं।
लेकिन ये बात जाहिर सी बात है डीएनए को सेपरेट करना है, आरएनए को सेपरेट करना है, प्रोटीन को सेपरेट करना है, कोई ना कोई चीज यूज करना पड़ेगा। जैसे अगर मुझे डीएनए को निकालना है, मैं आरएनए एंजाइम यूज कर दूं, प्रोटीएज यूज कर दूं, है कि नहीं, वो सब डाइजेस्ट हो जाएंगे, मुझे क्या मिल जाएगा, डीएनए। मुझे आरएनए
कितने लोग आ गए? वालेकुम सलाम आयशा।
प्रोटीएज डाल दूंगा हो जाए, बचा कौन,
और लोग कहाँ हैं? जल्दी से आओ, जल्दी से आओ, जल्दी से आओ।
बात सहमत नहीं थे कि हो सकता है
<clears throat> मैं थोड़ा सा काम में फंसा हुआ था इसलिए अभी स्टार्ट किया है।
हो सकता है डीएनए के साथ थोड़ा थोड़ा सा प्रोटीन के मॉलिक्यूल ट्रांसफर हो गए हैं, हो सकता है डीएनए के साथ जो है आरएनए भी थोड़ा सा ट्रांसफर हो गया हो, हो सकता है जो है आरएनए के साथ थोड़ा डीएनए आ गया हो या प्रोटीन आ गया हो।
गुड इवनिंग वर्षा।
तो वो लोग सहमत नहीं थे कि हो सकता है आइसोलेशन टेक्निक ना अच्छी हो, आइसोलेट कर रहे थे डीएनए को, थोड़ा सा आरएनए आ गया।
वालेकुम सलाम मंतशा।
तो साइंटिस्ट इस बात से सहमत नहीं थे। फिर दोबारा
वालेकुम सलाम टू ऑल ऑफ यू। सब लोग चले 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 यात्रीगण। तो यात्रीगण
जो है वो क्या होता है,
हम लोग क्वेश्चन करें, फिर क्वेश्चन करते हैं एक्सरसाइज वन पार्ट वन। तो फर्स्ट ट्वेंटी क्वेश्चन मैं करा रहा हूँ, एक्सरसाइज वन पार्ट वन में है, और बाकी के आगे के क्वेश्चन आप लोग करेंगे खुद से, बाकी के क्वेश्चन खुद से करेंगे। कल से अपन लोग, कल तो छुट्टी है, परसों से अपन लोग मैग्नेट स्टार्ट करेंगे, ठीक है ना। मैग्नेटिज्म परसों से नहीं, नरसों से, मतलब परसों तो संडे ही है। और all the very very best for your test. अच्छे से टेस्ट देना, बहुत अच्छा पेपर बनाया हुआ है आप लोगों के लिए। टेस्ट पेपर में कोई भी डिले नहीं करेगा, टेस्ट पेपर सब लोगों को देना है। तो सबसे पहले <coughs> मैं यहाँ पर बात करने जा रहा हूँ, क्या दिख रहा है? The effective capacity of the network between terminal A and B is. यहाँ पर हमारे पास में कैसा ये सर्किट दिख रहा है, याद करके बताओ जरा। क्या सब लोग मेरे को आंसर करके बता सकते हैं? यार मैं सॉल्व करूं क्या, या तुम लोग को पता है आंसर इसका? जल्दी से बोलो, आंसर पता है? आंसर पता है कितना होगा? सॉल्व करूं? देखिए जरा, this one upon this one, Is equal to this one upon this one, यानी कि ये अपना क्या बन गया, बैलेंस व्हीट स्टोन बन गया। इस वाले में कोई हमारा चार्ज फ्लो नहीं होगा। बात क्लियर हो रही है? तो जब चार्ज फ्लो अपना नहीं होगा यहाँ पर, तो फिर इफेक्टिव capacitance कितना हो जाएगा, ये दो सीरीज में, दोनों सीरीज में बनाएंगे ये तो तीन हो जाएंगे, ये दो सीरीज में बनाएंगे तो तीन हो जाएंगे, तीन तीन का पैरेलल कॉम्बिनेशन कितना देता है, छः दे देगा। बात क्लियर हो रही है यात्रीगण को? जल्दी से आंसर करें, हाँ या ना। बात क्लियर हो रही है या नहीं हो रही है? बढ़िया। <coughs> और हाँ आंसर आ गया ना सबका, बढ़िया। चलो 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 नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। ये क्वेश्चन नंबर वन था, क्वेश्चन नंबर टू की तरफ बढ़ते हैं। तो कह रहा कि अब देखो जरा, बहुत प्यारा क्वेश्चन है यहाँ पर। The energy of cap energy and capacity of charge parallel plate capacitor is U and C respectively. कह रहा कि जो एनर्जी है, ध्यान से देखोगे, energy and capacity of charge parallel plate capacitor, जो हमारे पास एक capacitor है उसकी एनर्जी, पर्सनल खुद की एनर्जी, यहाँ पर एक capacitor दे दिया इन्होंने, और capacitor में इसकी एनर्जी दे दी U which is half C V square होती ना, हाफ सी वी स्क्वायर, और capacitance दे दी इसकी सी। तो सबको पता है कि अगर सी इसका पोटेंशियल देखोगे तो वी ही पोटेंशियल है, तभी इसकी energy half C V square है, नॉर्मली कुछ भी है, ठीक। कह रहे now a dielectric slab of, यहाँ पर ये के है, के इज सिक्स, ठीक। इसकी डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट कितना है, ये टर्म हमारा के है, के इसका कितना है, छह है, डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट सिक्स है, is inserted in it, energy and capacity becomes. अब कह रहा है कि एनर्जी कितनी हो जाएगी और कैपेसिटी कितनी हो जाएगी ये बताना है हमने, ठीक है ना। चले बहुत सुंदर। अब यहाँ पर क्वेश्चन देखते हैं, आ, कलर मैं चूज कर लूँ कौन सा ज्यादा क्लैरिटी के साथ दिख रहा है, ये कलर दिख रहा, हाँ। तो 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 यात्रीगण सब लोगों को दिखता होगा कि बोल रहे हैं शुरुआत में इनिशियली हमारे पास जो capacitor है उसकी एनर्जी U है, कैपेसिटी C है, इज्जत के साथ, रिस्पेक्टिवली, रिस्पेक्टिवली मतलब इज्जत के साथ, हाँ या ना, मतलब पहले एनर्जी बोला है तो एनर्जी U है, फिर बाद में कैपेसिटी बोला है तो वो C है, ठीक, बात क्लियर। चलो फील करके बताना यात्रीगण कि अगर मैंने यहां पर एक डायलैक्ट्रिक स्लैब लगा दी, ठीक, डायलैक्ट्रिक स्लैब लगा दी तो इसकी जो कैपेसिटी थी वो कितनी हो जाएगी, वो हो जाएगी हमारी सिक्स सी, मतलब K बराबर कितना है यहाँ पर सिक्स है, K बराबर सिक्स। तो आप लोगों को पता है C is equal to K A epsilon naught by D होता है, या कह सकते हैं कि C is directly proportional to K। अगर मैंने डायलैक्ट्रिक यहाँ पर डाल दिया विद डायलैक्ट्रिक कांस्टेंट सिक्स, तो मेरी कैपेसिटी कितनी इंक्रीज कर जाएगी, सिक्स टाइम इंक्रीज कर जाएगी। तो नई capacitance कितनी हो जाएगी बेटा, वो हो जाएगी हमारी सिक्स सी हो जाएगी। बात क्लियर हो रही है? तो सोच के बताएं कि अगर हमारी अभी एनर्जी U है, नॉर्मल कंडीशन पे। तो जब capacitance बढ़ जाएगी, जब capacitance हमारी सी की जगह पे सिक्स सी हो जाएगी, अभी कितना हाफ सी वी स्क्वायर है, अब जब ये वाली कंडीशन आ जाएगी तो हाफ की जगह हाफ, पोटेंशियल तो सेम ही है, हाफ की जगह हाफ, और यहाँ पर क्या हो जाना है हमारा six C into V square. तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ six into C V square by two which is equal to U. ये जो नई ये जो इतना टर्म है ये तो पुराना यू के बराबर ही है ना, हाफ सी वी स्क्वायर, तो ये कितना नया वाला यू डैश कितना हो जाएगा, सिक्स यू हो जाएगा। कैपेसिटी सी डैश कितनी हो जाएगी, सिक्स सी हो जाएगी। क्या सभी यात्रीगण को आंसर समझ में आ रहा है? कितना आंसर होगा सारे लोग बताएंगे तेजी से, क्या आंसर समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है?
पहचान सकते हो, कपड़े जल चुके हैं,
समझ आ गया सब लोगों को?
ब्लड ग्रुप मैचिंग कर नहीं सकते क्योंकि ब्लड ग्रुप हर किसी का चेंज हो सकता है, लेकिन डीएनए ही एक ऐसा है जो
ओके, आगे बढ़ूं मैं, आगे बढ़ जाऊं, आगे बढ़ूं, आगे बढ़ूं, जल्दी से बोलो, आगे बढ़ूं, आगे बढ़ूं या नहीं? <clears throat> क्लियर हो रहा? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ता हूं मैं। अगर बोल दो जल्दी से समझ आ गया हो तो सही है, वरना मैं आगे बढ़ूं। मतलब समझ आ गया हो तो मैं आगे बढ़ जाऊं, नहीं आया हो तो दोबारा एक्सप्लेन कर दूं। बोलोगे? तेजी से बोलो, तेजी से बोलो, तेजी से। आ गया, बढ़िया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है <clears throat> capacitor is charged with a battery and energy store is U. After disconnecting battery, another capacitor of same capacity is connected in parallel with it. Then energy store in each capacitor is. ये प्यारे क्वेश्चन हुआ करते हैं यार अपने लिए, मतलब अच्छे क्वेश्चन होते थे ये, है ना। तो पहले देख लो जरा यहाँ पर हो क्या रहा। अगर मैं यहाँ पर तुम लोगों को दिखाऊं आ, ये वाले से,
एक्सपेरिमेंट आया जिन्होंने जो है यही एक्सपेरिमेंट एक्चुअली किया गया था जो है हार्शी और चेस का एक्सपेरिमेंट था 90।
तो चल रहा नहीं चल रहा,
अब देखो साइंटिस्ट कितने हैं,
चले आ जाए यहाँ पर। कह रहे एक capacitor है जिसको हमने चार्ज किया with a battery and energy store is U. Energy store उसके अंदर कितनी थी, एक capacitor लिया मैंने, ये थोड़ा सा स्लो चल रहा है,
बहुत कंफ्यूजन होता है कुछ लोगों को ना, जो है कि बावन है तिरपन है, और ये जहां बावन तिरपन हुआ वहीं तुम गए।
हम्म, ये capacitor लिया मैंने,
तो ये भी जो है एक्सपेरिमेंट बहुत आसान
ठीक है, ये capacitor ले लिया। इसको हमने क्या किया, एक बैटरी से चार्ज किया, तो इसकी capacitance मान लो सी थी, इसको चार्ज कर दिया हमने। चार्ज करने के बाद में इसके पास एनर्जी कितनी आ गई, मान लो वी वोल्ट की बैटरी से मैंने इसको चार्ज किया, इसके पास जो एनर्जी आ गई यू वन नाम दे देता हूँ, ये आ गई हाफ सी वी स्क्वायर। बोलो हाँ या ना? ठीक है। अब यहाँ पर क्या हुआ कि हमने इस capacitor को उस बैटरी से हटा दिया, जिस बैटरी के साथ लगाया था इस बैटरी से हमने क्या करा, इसको डिस्कनेक्ट कर दिया। तो जब हमने इसको डिस्कनेक्ट किया और इसके पैरेलल में क्या किया हमने, एक और capacitor लगा दिया यहाँ, बात क्लियर है? सोच के बताओ इसका capacitance कितना, सी, इस पे voltage हमने कितना दिया, वी। तो मेरे को बता सकते हो यहाँ पर चार्ज कितना आया, कहेंगे आप सी वी, यहाँ पर कितना आया, माइनस का सी वी। सोच के बताओ, यही तो था। अच्छा, जो चार यहाँ पर मैंने capacitor लगाया है, another capacitor of capacity same, same capacity है, यानी कि capacitance तो सी है, लेकिन कैसा है, अनचार्ज capacitor है। हमारा जो अनदर capacitor है, कैपेसिटी तो सेम है लेकिन चार्ज कैसा है, अनचार्ज है। तो जब ये अनचार्ज capacitor है हमारा, तो इसके पास पोटेंशियल तो जीरो है, तो चार्ज भी कितना होगा यहाँ पर, जीरो होगा। इनिशियली चार्ज इस पे कितना है, जीरो है। तो मैंने कहा जब इसको कनेक्ट कर दिया मैंने, तो कनेक्ट करने पे क्या घटना घटेगी बेटा लोग, मेरे को बताओ कि यार यहाँ का जो चार्ज है अपना, यहाँ से चार्ज ट्रांसफर होने लगेगा। सोच के बताना, यहाँ से चार्ज ट्रांसफर हुआ हुआ हुआ, लेकिन अपना चार्ज तो सेम ही रहेगा कंजर्व। तो सोचो यहाँ वाली प्लेट पे कितना है, तो आप कहेंगे सीवी है, यहाँ वाली पे कितना है तो आप कहेंगे सीवी है। तो टोटल नेट चार्ज कितना है मेरा, सीवी है। तो फाइनली जब इसका ट्रांसफर होने लगेगा, चार्ज ट्रांसफर मैंने आप लोगों को पढ़ाया था, जब अपना ट्रांसफर होने लगेगा तो चार्ज ट्रांसफर तब तक होगा जब तक पोटेंशियल सेम ना आए। मैंने कहा यार दोनों का पोटेंशियल कितना हो जाएगा, वी पोटेंशियल हो जाएगा। तो ठीक है, मैंने कहा फाइनली चार्ज इनिशियली अगर सीवी है तो final should be CV. Final charge बराबर क्या होना चाहिए, C plus C that is two C, और यहाँ पर कितना आ जाएगा वी। तो सी से सी को मैंने काटा, या वी डैश नाम दे देते हैं इसका, पुराने वाले का वी दे दिया तो इसका नाम दे दिया मैंने वी डैश, ठीक, डैश लग जा। तो वी डैश जो नया पोटेंशियल आया वो कितना आ गया हमारा, we by two. दोनों के लिए अब पोटेंशियल कितना हो गया, we by two. इसके पास अभी एनर्जी कितनी थी हमारी, half C V square, that is called U या you one, जो भी तुम्हारा नाम देने का मन हो यू नाम दे दो। अब कह रहा कि energy store in each capacitor, कितनी एनर्जी स्टोर होगी, तो सोचो जरा, इसका capacitance सी, पोटेंशियल अब कितना हुआ वी डैश, तो कितना होगा हाफ सी वी का स्क्वायर, तो वी स्क्वायर बाई फोर, यानी कि one by four times of half C V square. तो half C V square is what बेटा, वो यू है। तो जो नया वाला एनर्जी आ जाएगी you one dash, वो कितनी आ जाएगी you by four. बोलो बात क्लियर है, इस पे भी कितनी आ जाएगी you by four. आंसर समझ आया या नहीं आया यात्रीगण, सब लोगों को समझ आ रहा है, सब लोगों को समझ आ रहा है? We by four नहीं, you by four Somaiya, we by two आ रहा है ये, we by two. तो आंसर कितना हो जाएगा, you by four हो जाएगा। क्लियर है, क्लियरिटी के साथ समझ आ रही हैं चीजें, बोलो जल्दी से हाँ कि ना, हाँ या ना समझ आ रही हैं,
नॉर्मल
जल्दी से बोलो।
हमारे पाया जाता है इस वजह से
गलती से हो गया था, ऐसी गलती एग्जाम में मत करना।
ओए बताओ ज़रा, क्वेश्चन का पैटर्न समझ में आ रहा है कि क्या क्या हो जाएगा, कैसे कैसे करके क्वेश्चन होंगे, ये पैटर्न समझ में आ रहा है सब लोगों को? पैटर्न समझ आ रहा है कि कैसे क्वेश्चन हो रहे हैं, कैसे किया जाएगा? बोलो। अपने क्या कोई भी वैरायटी का क्वेश्चन, ये चार्जिंग और डिस्चार्जिंग का जो कंसेप्ट था वो अपना लोग वैसे ही कर लेंगे चार्ज कंजर्वेशन से। वैसे तो फॉर्मूला भी लगा सकते हैं, इसके लिए हम फॉर्मूला भी लगा सकते हैं। बोलो, लगाकर दिखाऊं इसी क्वेश्चन के लिए, दूसरे फॉर्मूले से करके बताऊं? जल्दी से बोलो मेरे को, बताओ तेजी से बताओ, फॉर्मूले से करके बताओ, बताऊं या नहीं बताऊं?
ये तो हमें बात बहुत पहले से पता चल गई तो डीएनए के अंदर फास्फोरस है और इसी की वजह से डीएनए कैसा होता है,
कर दूं? चले।
और
<clears throat> तो ये वाले का स्क्रीनशॉट ले लो सब लोग, इस वाले का स्क्रीनशॉट ले लो। मैं फॉर्मूले से, ये तो अपना का बेसिक मेथड था, ट्रिक वाला जो हम लोग कंजर्वेशन ऑफ चार्ज से कर रहे थे। अभी अपन क्या करेंगे ना, इसको फॉर्मूले से भी कर लेंगे। तो पहले तो मेरे को इसको स्क्रीनशॉट ले लो और ये बताओ यहाँ पर जो विजिबिलिटी आ रही है तुम लोग, क्योंकि ये मेरा पहला पीपीटी है ऐसा, तो विजिबिलिटी में किसी को कोई कमी तो नहीं, नहीं है नज़र आ रही है? ऐसा तो नहीं लग रहा है कि कुछ कम है ज़्यादा है? विजिबल ठीक है एकदम? चीज़ें बता दो मुझे, क्योंकि मैं और बेहतर करने की कोशिश करूँगा इससे ज़्यादा।
फास्फोरस होता है,
तुम बस बताते रहो मुझे।
तो पी रेडियो एक्टिव वाला पी
सारी चीज़ें सही हैं?
और सल्फर नॉर्मल एस थर्टी, ये भी अगर कभी भूल जाओ तो एस थर्टी टू है, टी पी थर्टी टू है,
सही है, ओके ओके, थैंक यू। तो चलें फिर बेटा लोग, मैं इसको कराता हूँ फिर। <clears throat> इसको मैं मिटा दूँ, रब कर रहा हूँ, ठीक।
तो एस थर्टी
सोच के बताएं ज़रा ध्यान से, सारे यात्रीगण क्या करेंगे, ध्यान से सोच के बताएंगे।
होता है। और जहाँ कंफ्यूजन होना वहाँ गलती होनी है।
हम्म, सोच के बताओ कि एनर्जी, पहले हमारे पास में जो capacitor है, मान लो ये वाला capacitor है, ये capacitor लिया मैंने, ठीक। Capacitor is charge with battery and energy storage U, तो इनिशियल एनर्जी कितनी है, वो यू है। दूसरा capacitor भी है हमारे पास में, इसके पास में एनर्जी कितनी है, जीरो, क्योंकि यहाँ पर चार्ज स्टोर तो है नहीं। इसका मैंने कहा कि वी वोल्ट की बैटरी से इसको चार्ज किया गया था, पहले इसको किस बैटरी से चार्ज किया था, वी वोल्ट की। तो इस पे आफ्टर स्टीडी स्टेट कितना पोटेंशियल आ जाना चाहिए, यहाँ पर वी पोटेंशियल आना चाहिए। capacitance इसकी भी सी है, capacitance इसकी भी सी है, तो यहाँ जो हमारे पास में एनर्जी, मैं कहूँगा कि सी वन बराबर मेरा कितना, सी, सी टू बराबर कितना, आप कहेंगे सी। अच्छा मैं कहूँगा वी वन बराबर कितना, तो आप कहेंगे वी, ये वाला वी वन, वी टू बराबर मैं कहूँगा तो आप कहेंगे जीरो, है कि नहीं है? बात क्लियर है। अब मेरे को क्या कह-, मेरे को क्या चाहिए, मेरे को चाहिए एनर्जी का loss, loss in energy, delta U, है ना, यही तो पूछा, energy store in each capacitor, तो एनर्जी स्टोर हम लोग निकाल देंगे। तो लॉस पहले देख लेते हैं कि लॉस का क्या हमारे पास में वो आ रहा है। इनिशियली यू है, यानी कि हाफ सी वी स्क्वायर है। इनिशियली मेरी कितनी है, हाफ सी वी स्क्वायर। लॉस का फॉर्मूला होता था, याद करो, C one C two upon C one plus C two bracket V one minus V two का होल स्क्वायर, यही तो होता था।
C one into C two that is C square, C into C that is C square upon में two C bracket V one is V minus zero that is V square. C से सी कैंसिल हुआ, कितना मिला हमको, हाफ सी वी स्क्वायर। अरे सही निकल रहा, लॉस इतना हो रहा, V one minus V two का होल स्क्वायर, इतना लॉस हो रहा है तो इनिशियली इतना था, इसका ज़ीरो ज़ीरो हो जाना चाहिए ना। सी वन सी टू, कोई गलती तो नहीं कर रहा मैं, इनिशियल पोटेंशियल इतना। अच्छा पहले हमारा capacitance है ही नहीं, पहले तो हमारी एनर्जी स्टोर ये है, बाद में इस capacitor को लगाया जिसकी capacitance इतनी है, पोटेंशियल ज़ीरो है। बात तो सही है, ये सी से सी उड़ा, C V square by two, ये गड़बड़ का है यार। After disconnecting battery, another capacitor of same capacity is connected in parallel with it, then energy stored in each capacitor is. Loss का फार्मूला यही तो, अरे यार वन बाई टू होता है ना, हाफ सी वन सी टू होता है। हाफ यहाँ पर लगा दो तो यहाँ पर क्या आ जाना है, हाफ आ जाना है, ठीक। Half C one C two upon C one plus C two bracket V one minus V two का होल स्क्वायर। तुम लोग कोई नहीं बता रहे हो कि गड़बड़ है यहाँ पर हो रही है, फार्मूला याद नहीं तुम लोगों को भी। क्या फार्मूला होता है, half C one C two upon C one plus C two bracket V one minus V two का होल स्क्वायर। तो यहाँ पर अगर मैं देखूंगा तो यहाँ डेल्टा यू मुझे कितना मिल रहा है, डेल्टा यू मुझे, मुझे मिल रहा है one by four C V square, यानी कि एनर्जी का लॉस कितना हो रहा, इतना एनर्जी का लॉस हो रहा है। थी कितनी एनर्जी, इतनी, लॉस कितने का हुआ इतना, तो बची कितनी, हाफ सी वी स्क्वायर में से माइनस कर दो one by four C V square, तो कितनी बचेगी, one by four C V square. बोलो इतनी ही तो बचेगी, बोलो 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 हाँ या ना। अगर मैं कहूं यहां से देखूं कि सी वी स्क्वायर बराबर क्या है, तो आप कहेंगे सी वी स्क्वायर बराबर टू you है, ठीक। बची कितनी है, बची है इतनी, यू लेफ्ट, एनर्जी लेफ्ट, थी कितनी, half C V square, loss कितना हो रहा है, one by four C V square का लॉस हो रहा है, बची कितनी, one by four C V square, मतलब जो थी वो माइनस जो लॉस हुआ वो निकाल दी, तो ये बची कितनी, तो ये जो बची है ये आधी आधी डिवाइड हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी, यानी कि one by eight C V square एक को मिलेगी, one by eight C V square एक को मिलेगी। बात क्लियर है। तो एक को कितनी मिलेगी, यू इन वन capacitor, यही तो आ जाएगा वन बाई एट। चलो सी वी स्क्वायर की वैल्यू देखो कितनी है, to you, C V square बराबर कितना, to you, C V square की जगह बाई एट, तो यहां से काटा कितना आ जाएगा, you by four. बात क्लियर है, क्लियरिटी के साथ समझ में आ रही है या नहीं आ रही है, जल्दी से बोले। क्लियरिटी के साथ चीजें समझ में आ रही हैं या नहीं आ रही हैं। You by four आ गया, एक पे कितनी एनर्जी स्टोर होगी, you by four, दूसरे पे भी कितनी होगी, you by four. बात क्लियर है या नहीं, जल्दी से बोले। फॉर्मूले से भी हम कर सकते हैं, लेकिन फॉर्मूले से लेंदी जाएगा और यहाँ पर क्लियर हो जाएगा पिक्चर एकदम।
अब यहाँ पे जो ये
बोलते रहो भैया, हाँ ना बोलो।
डीएनए है नॉर्मल है, और ये जो प्रोटीन है बच्चों कैप्सिड की, इसमें एस क्या
क्लियर हुआ? आगे बढ़ूं मैं? आगे बढ़ूं? जल्दी से बोलो, आगे बढ़ूं, आगे बढ़ूं, आगे बढ़ूं, आगे बढ़ूं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। ये मिटा रहा हूँ, स्क्रीनशॉट लेना है ले लो जल्दी से, जल्दी से स्क्रीनशॉट लेना है ले लो। आगे बढ़ रहा हूँ मैं, आगे बढ़ रहा हूँ, स्क्रीनशॉट ले लो।
आता है किसको?
नेक्स्ट क्वेश्चन, रुको जरा, क्या हुआ भैया, किस पे?
बैक्टीरिया वायरस। तो इसने
अच्छा ये इस पे चल रहा है क्या?
जब इसको इन्फेक्शन किया, ठीक, पहला
एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम का हमारा फॉर्मूला होता है E by D is equals to, यार तुम लोगों को मैंने ड्राइव नहीं कराया लेकिन इसका फॉर्मूला तुम लोग याद कर लो। ये हमारा होता है energy per unit volume is equals to half one by two epsilon naught E square.
इसके अंदर इंट्रोड्यूस, अब इसने क्या किया, अपना जेनेटिक इसके अंदर
और वैसे नॉर्मली यहाँ पर जो ये वी है ना, ये वी यहाँ पर होता है जब इसको ड्राइव करते हैं, तो ये एनर्जी है, ये वाला एनर्जी है और ये वाला है इलेक्ट्रिक फील्ड, ठीक है। हाफ एप्सिलॉन नॉट जो नॉर्मली फॉर्मूला आता है ये आता है half E energy per unit volume, इसे स्मॉल ई से भी डिनोट करते हैं, वो होता है हमारा half epsilon naught E square. E is what? E जो होता है इलेक्ट्रिक फील्ड है, यहाँ पर ये वाला ई जो होगा वो होगा इलेक्ट्रिक फील्ड, ये है इलेक्ट्रिक फील्ड। तो ये electric field E is equal to होता है वी बाई डी, तो यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा one by two epsilon naught, E की जगह पे मैं कितना लिख सकता हूँ, V square by D square. ये है ई का फॉर्मूला जो कि एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम होती है, ठीक है। तो बेटा इसको याद कर लेंगे, हालांकि इसको ड्राइव भी हम कर सकते हैं। जो एनर्जी वाला फॉर्मूला होता है ना, एनर्जी का जो फॉर्मूला होता है हाफ सी वी स्क्वायर वाला, हाफ सी वी स्क्वायर, इससे अपन लोग ड्राइव भी कर सकते हैं इसको, ठीक है। लेकिन डेरिवेशन का कोई मसला है नहीं, बस आप लोगों को क्या याद होना चाहिए कि एनर्जी जो एनर्जी जो है ना, यही एनर्जी है मेरी ई। पैरेलल प्लेट capacitor लगाओगे A epsilon naught by D आ जाएगा, यार लो कर ही लो। ई इज इक्वल टू ये एनर्जी है, है ना, एनर्जी यार यू से डिनोट करूं, तुम लोग बता दो यू से डिनोट करूं इसको, यू बराबर कितना होगा, हाफ सी की जगह पे क्या रखूंगा, सी की जगह पे रखूंगा A epsilon naught by D, है ना, और साथ में क्या रखूंगा, वी स्क्वायर। बोलो क्लियर हो रहा? यहां से सिंप्लीफाई करेंगे, एनर्जी आ गया, ठीक। अच्छा अगर मैं यहां पर ऐसा कर दूं ना, डी से मल्टीप्लाई और डी से डिवाइड कर दूं, डी से मल्टीप्लाई और डी से डिवाइड कर दिया मैंने इसको, तो ये क्या हो जाएगा, area into D that is volume, area into D that is volume. तो U is equal to क्या हो जाएगा, half epsilon naught V square into, ये वी कौन सा है, voltage वाला वी है, ठीक है, into volume अपॉन में D into D that is D square. अब V square by D square is what, ये इलेक्ट्रिक फील्ड है। अभी फिलहाल फॉर्मूले का फॉर्मेट आ गया, तो ये वॉल्यूम जो है ये एनर्जी का फॉर्मूला आ गया। इस वॉल्यूम को अगर मैं डिनोमिनेटर में फेंकूँगा तो U is equal to क्या मिलेगा, हाफ या U by V, energy per unit volume, वो मिलेगा half epsilon naught V square by D square. तो ये एक फॉर्मेट हो गया जो कि हमें चाहिए, ये वाला। यहाँ पर ये this one is epsilon naught, this one is epsilon naught, half epsilon naught V square by D square. तो ये हो गया। अब यहाँ पर चाहो तो इसको और दूसरे मेथड से, यहाँ v by D बराबर ई होता है ना, तो यहाँ पर इसको ई स्क्वायर भी लिख सकते हो, half epsilon naught E square. ये है अपना एनर्जी डेंसिटी का formula, energy per unit volume, that is called energy density. बात क्लियर है? जल्दी से बोले
लाइट से वो ऊपर आ गया, ठीक है, ऊपर अपना टैंक लिया, ऊपर का टैंक मतलब ऊपर वर्टिकल।
क्या चीज़ बेटा यहाँ के, यहाँ क्लियर होता है, बाकी भूल जाते हैं। क्या चीज़ भूल जाते हैं मुझे बताएँ ज़रा, क्या भूल जाते हैं तो उस पर बात कर ली जाए थोड़ी सी, जल्दी से बोलें क्या क्लियर नहीं होता। बुशरा मैं एक्सप्लेन करूं चीज़ों को, तुम्हारे लिए तो ही हूँ यार मैं।
ये बना।
क्या क्लियर करना है बुशरा, जल्दी से बताएं। तो मेरे को कॉल करना बुशरा, कॉल मी, ठीक है? सीधे सीधे बात कर लेंगे, सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, ठीक। इसे मिटा दूं तब तक, इसे मिटा दूं, इसे मिटा दूं, है ना, आगे बढ़ जाए। पैटर्न तो समझें, पैटर्न समझें कि क्वेश्चन क्या कह रहा है, पैटर्न समझे, देखें जरा। A capacitor of capacity C1 charge up to potential V। यार देखो ना, सब वही घटिया घटिया टाइप के क्वेश्चन नहीं आ रहे हैं। आप बताओ इन, इन टाइप के क्वेश्चन को करने के लिए क्या अपना को पेन चलाने की जरूरत है? सब वही आ रहा है। बुशरा तुम लोग, तुम स्पेशली देखो पहले क्या करना है, क्या क्या रहा क्वेश्चन पढ़े। क्वेश्चन कह रहा है कि ये capacitor है जो कि घटिया सा है। कैसा capacitor है? घटिया सा। एक capacitor है जिसकी कैपेसिटी है C1, ध्यान से, उसको चार्ज किया जा रहा है V पोटेंशियल से and then connected to uncharge capacitor. पहली बात, इसको हमने कर दिया चार्ज, इसको चार्ज किया V वोल्ट की बैटरी से, C capacitor, C1 capacitor है हमारा, capacitance है। तो सोच के बताओ चार्ज कितना आया, तो आप कहेंगे C1 V, यहाँ पर C1 V माइनस का आ गया कि नहीं आ गया। अब कह रहा है दूसरा जो capacitor है वो अनचार्ज है, उसके साथ में हमने इसको क्या किया, क्या किया, क्या किया, क्या किया, तेरा नाम लिया, C2 capacitor है which is uncharge, that means यहां पर इनिशियल चार्ज जीरो, चार्ज जीरो, तो सोचो टोटल चार्ज कितना है इस वाली ब्रांच में, देख लो C one V plus zero, C one V total यही तो चार्ज है, तो final should be equal to इतना ही है ना। लेकिन फाइनल होने के लिए बेटा लोग यहां पर फाइनल जब होगा तो यहां तुम्हारा पोटेंशियल सेम हो जाएगा, तो जब पोटेंशियल सेम हो जाएगा तो फाइनल capacitance कितनी होगी, C one plus C two V, और यही पूछा है वी बराबर, तो कितना आ जाएगा C one V upon C one plus C two, answer C one V upon C one plus C two. बात क्लियर हो रही है या नहीं हो रही है बताओ जल्दी से, बात क्लियर हो रही है? क्वेश्चन पढ़े, क्वेश्चन द फाइनल पोटेंशियल, देखो final potential difference across each will be, कितना पोटेंशियल डिफरेंस होगा दोनों के अक्रॉस, यही पूछा है। तो क्या समझ आया या नहीं आया? एकदम दो कौड़ी के क्वेश्चन है, चाहे तो इसको अपना लोग फॉर्मूला से भी कर सकते हैं, करना चाहोगे फॉर्मूला से, बताऊं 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 यार लगा लेना, C one V one plus C two V two upon C one plus C two, ये लगा देना। C two V two is what, V two is zero, तो C one V V V V V, पहला ओए कॉमन पोटेंशियल जो है उसका नाम वी वन दे दो यार यहाँ पर, और वी वन को वी दे दो, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा C one V upon C one plus C two, लो हो गया, इससे भी हो गया, फॉर्मूला से भी हो गया। क्लियर है? मजा आएंगे या नहीं आएंगे बताएं जरा, फीलिंग बेटर बा और नॉट बेटर बा, क्या फील कर रहे हैं? सही सही, अच्छा अच्छा, बढ़िया बढ़िया, सुंदर सुंदर फील कर रहा हूं मैं, मैं तो फील कर रहा हूं, आप लोग फील कर रहे हैं अच्छा अच्छा, जल्दी से बताएं। <clears throat> बाल सही लग रहे हैं? बाल बढ़ा रहा हूं मैं, बाल बढ़ा रहा हूँ, सही लग रहे हैं? किसी को ऐसा तो नहीं लग रहा है ये कौन सा टीचर आ गया फिजिक्स का, बाल बड़े कर करके पढ़ा रहा, ऐसा तो फीलिंग नहीं आ रही है, कटा दूंगा अगर तुम लोग कहोगे तो। जल्दी से
कितने साइंटिस्ट थे डोनर?
जल्दी से जल्दी से जल्दी से <clears throat> बोलो बोलो।
एक बार जो है रीड कर लो फटाफट।
और तुम बल्लू की तरह लग रहे हो, तुम बल्लू लग रहे हो, बल्लू, बल्लू को देखा है तुमने सुमैया? हम मोगली लग रहे हैं, तुम बल्लू लग रहे हो। बल्लू को जानते हो? जिसने मोगली देखा होगा वो बल्लू को भी जानता होगा। <clears throat> चले नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत हो गया, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आ जाओ। छह number question, three capacitor each of capacity चार microfarad are to be connected in such a way that the effective capacitance is six microfarad. छह माइक्रोफैरेड, इस तरीके से चार माइक्रोफैरेड के तीन capacitor को लगाना है कि उनका इफेक्टिव capacitance कितना आ जाए। ये एम मिली फैरेड नहीं, ये माइक्रो है, ठीक है, वो यहाँ पर सिंबल नहीं ले रहा है, इनने बिना सिंबल के ही बना दिया है, तो ये सिंबल में माइक्रोफैरेड है। खैर इतना फर्क नहीं पड़ता, अपना को मेन चीज़ क्या है, न्यूमेरिकल वैल्यू से मतलब है। तो कह रहा है चार माइक्रोफैरेड के तीन capacitor हैं, तो अगर उनको लगाया जाए इस तरीके से लगाओ कि यार उनका इफेक्टिव capacitance कितना आ जाए, छः आ जाए। तो यार ऐसा करो ना, चार का ये चार है और ये चार, सॉरी ये चार और चार है, ये चार, ये चार, इनको सीरीज में लगा के और अगले वाले चार को क्या कर दो, पैरेलल कर दो। तो इन चार और चार का क्या होगा, चार और चार का सीरीज कॉम्बिनेशन कितना देगा, दो, और इसके साथ में चार ये पैरेलल में है तो कितना दे देगा, सोच के बताओ कितना दे देगा, चार और दो कितना देगा, छह। हाँ हाँ या ना, तो दो को सीरीज में लगा के एक को पैरेलल में लगा दो, two in series one in parallel. Third वाला हाँ या ना, जल्दी से बोलेंगे यात्रीगण।
चलिए फटाफट सुनिएगा।
भालू होता है ना सुमैया, सुमैया देखो भालू बोला जा रहा है तुमको।
काम चल रहा है बच्चों, तुमको बहुत जल्दी सबसे पहले तो बहुत
<clears throat> जल्दी से बोले, समझ आ रहा कि नहीं आ रहा?
पुरानी हो चुकी है, क्योंकि बहुत पहले हम लोगों ने पढ़ा था कि कोई ऐसी ऐसी स्टेबल यूनिट है जो एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में
हाँ सही बात है, हम ही लग रहे हैं ना, भालू भी हम ही हैं, मोगली भी हम ही हैं, पूरे चिड़ियाघर हम ही है ना, तुम बस सुमैया हो, बाकी तो सब भालू चिड़ियाघर सब है। चलो जल्दी से आ जाओ।
और
Third option clear, next question, मजा ले लेके पढ़ेंगे यार। <clears throat> चलो ध्यान से देखो, A network of four capacitor of capacity equal to C1 बराबर C2, C3, C4, C are connected to a battery as shown in the photo. The ratio of charges on C2 and C4. तो सोच के बताएं जरा यहाँ पर यात्रीगण, ध्यान से सोच के बताएं, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, प्यारा क्वेश्चन है। ये जो अपनी बैटरी लगी है ना, ये जो अपनी बैटरी लगी है, मान लो यहाँ ये चार्ज, जो भी चार्ज कैरियर है इनसे एनर्जी लेकर आया, तो यहाँ पर आने के बाद, इस पॉइंट पे आने के बाद बटा होगा चार्ज, है ना, चार्ज बटा होगा। तो सोचो जरा, C4 is 4, C1 is 1 2 3, तो ये 1 2 3 are in series, 1 2 3 are in series. तो मैं इनके सीरीज कॉम्बिनेशन और पैरेलल कॉम्बिनेशन से पहले मैं फाइंड कर लूं कि टोटल चार्ज क्या निकल रहा है मेरा। तो टोटल चार्ज मैं निकाल रहा हूं पहले, ठीक है ना। टोटल चार्ज क्या करेंगे, पहले मैं इसका इक्विवेलेंट capacitance निकाल दूं। तो पहले मैं ऊपर वाली ब्रांच का इक्विवेलेंट capacitance निकाल दे रहा हूं, फिर नीचे वाले का। तो one by C equivalent is equal to one by one C plus one by two C plus one by three C, है ना। सब में सी कॉमन है, तुम सी कॉमन ले लेना। तो थ्री, हाँ सॉरी, सिक्स सी एलसीएम ले लो, सिक्स सी, यहाँ से six plus three plus two, तो कितना आ जाएगा, छः तीन नौ और दो ग्यारह सी, तुम ग्यारह बाई सिक्स सी कर सकते हैं। तो सी इक्विवेलेंट कितना आ जाएगा ऊपर वाले का, सिक्स सी बाई इलेवन, ये आ गया सिक्स सी बाई इलेवन। उसके साथ में चार अपना किसमें आ गया, पैरेलल में, तो net equivalent C equivalent net total का कितना आ जाएगा, तो इसके साथ में सिक्स सी बाई इलेवन के साथ में चार को ऐड कर दे, इलेवन फोर जा फोर, फोर जा फोर्टी फोर और सिक्स फिफ्टी, तो 50 C by 11, net capacitance कितना आ गया, 50 सी बाई 11। बात क्लियर हो रही है यात्रीगण? अगर मेरा नेट capacitance 50 सी बाई 11 है तो मैं नेट चार्ज क्यू निकाल दूं। Q is equal to what, Q is equal to what, Q is equal to C V. C कितना आया बेटा, सी बेटा मेरा आया 50 सी बाई 11 और V is what, V। तो normally total charge is this, total charge जो निकल रहा है हमारा बैटरी से एनर्जी लेके वो इतना चार्ज निकल रहा है 50 सी बी बाई 11। क्लियर हो रही है बात? अब सोचो जरा इस ब्रांच में अगर मैंने यहाँ पर जो बैटरी लगाई है तो इस बैटरी ये पोटेंशियल डिफरेंस कितने का दे रही है, V का। तो अगर मैं इस एंड का पोटेंशियल जीरो कंसीडर कर लूं तो यहाँ का पोटेंशियल कितना होगा, आप कहेंगे V। यहाँ का पोटेंशियल कितना होगा, आप कहेंगे V। यहाँ का पोटेंशियल कितना होगा, आप कहेंगे जीरो। सही बात है। तो मैं कहूँगा यार इस वाली ब्रांच में जो ये capacitor लगा हुआ है 4 capacitance का, 4 सी capacitance का, इसका पोटेंशियल ड्रॉप कितना है, तो आप कहेंगे V minus zero that is V। तो पोटेंशियल ड्रॉप इस ब्रांच में कितना मिल रहा है, V। Capacitance कितना है, 4। तो इस ब्रांच का 4C वाले का Q4 निकाल सकता हूं चौथे वाले में, तो Q is equal to कितना होता है, CV। C कितना है, 4C, और V कितना है, 50। या मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि मैं गलत कर रहा हूं कुछ, C स्क्वायर के टर्म में क्यों आ रहा है, C तो कैंसिल हो जाना चाहिए ना। 50 C V by 11, total capacitance Q is equal, यार ये तो मैं रख के आ रहा हूँ, रुको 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 रुको, ये तो इरेज भी नहीं होगा ना। V मेरा क्या है, V है नॉर्मली, सॉरी सॉरी Q4 निकाल रहा हूँ ना। Q is equal to क्या होता है, C V, C is 4, ये इरेज होगा
हाथ से, पूरे हाथ से।
ऐसा कुछ भी है। अरे वाह वाह, Q4 अगर मैं निकालूंगा तो Q is equal to C V, C is four C और V तो मेरा ये V है ही है इसका पोटेंशियल डिफरेंस, तो फोर सी वी मेरा Q4 पे जा रहा है। टोटल चार्ज कितना है, इतना 50 सी बी बाई 11, जिसमें से फोर सी मेरा इस वाली ब्रांच में जा रहा है यानी कि सी फोर में। तो इस वाली ब्रांच में जो भी जाएगा, चाहे वो सी थ्री पे जाए, चाहे वो सी टू पे जाए, चाहे वो सी वन पे जाए, सब पे चार्ज तो सेम ही होगा। तो इसने तो कहा है मेरे को सी टू पे बताओ, तो मैं इस वाली ब्रांच में निकाल दे रहा हूँ, वो तो सभी पे जाएगा, है ना। तो सी टू का पोटेंशियल ड्रॉप कितना है बेटा मेरा, वो मेरा कितना, अच्छा ना भी निकालो टोटल में से इसका माइनस कर दो, बच निकल आएगा। तो सी टू क्यू टू अगर मैं निकालूं तो क्या करूं, Q total minus Q four वाले का निकाल दो। Total is what, 50 C V by 11 minus four C V, तो इलेवन फोर जा forty four, forty four, fifty minus forty four that is six C V by eleven. बोलो हाँ या ना। तो ये किसका आया, टू वाले का आ गया, ये आ गया मेरे को टू वाले का, ठीक है। अब क्या पूछा है, सी टू पे चार्ज और सी फोर पे चार्ज का रेशो पूछा है। तो क्यू टू, ये आया Q two by Q four, that is कितना, six C V by eleven, और ये वाला आ जाएगा four C V, C V से सी वी उड़ गया, six by forty four answer है। कोई ऐसा? ये क्या रेशो पूछा है, इतना इतना ज़्यादा कैसे आ रहा है? इसका, इसका करेक्शन है क्या? देखो ज़रा शीट में, इस वाले में रेशो करेक्शन है क्या? सिक्स बाय फोर्टी फोर आ रहा है, यहाँ पर बहुत बहुत ज़्यादा दे रहा है। द रेशो ऑफ चार्जेस कुछ अलग तो नहीं है, डेटा अलग है। और पीडीएफ है इसकी खुला हुई?
कौन सा क्वेश्चन है? क्वेश्चन नंबर सेवन।
क्वेश्चन नंबर सेवन देखें।
सर ये
हाँ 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 दिखाएं ज़रा इसको, इसको नीचे करें, सेवन बाई फोर, इसे थोड़ा नीचे करें, ट्वेंटी टू बाई थ्री, इसको, इसको क्वेश्चन को पीडीएफ को थोड़ा नीचे करो, ऊपर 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 ऊपर, इसके ऑप्शन दिखाओ, seven by four, twenty two by three, ये है सेवन बाई फोर, ये है ट्वेंटी टू बाई थ्री, फिर थ्री बाई ट्वेंटी टू, फिर फोर बाई सेवन। अपना कितना आ रहा, सिक्स बाई फोर्टी फोर आ रहा है, इसको सिंप्लीफाई करा दो, थ्री बाई ट्वेंटी टू आ जाएगा। ऑप्शन नंबर थर्ड, थ्री बाई ट्वेंटी टू। ये सबके स्लैश है, ठीक है, सब में स्लैश लगा हुआ है तो वो देख लेंगे आप लोग, ठीक। <clears throat> हाँ हाँ वही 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 देख गया, मुझे लग रहा था कि ये ऐसा कैसे हो सकता है, अपॉन का सिंबल नहीं लगा है किसी में भी। पीडीएफ तुम लोगों के पास है ना? क्लियर हुआ ये, ये क्वेश्चन क्लियर हुआ? चार्जेस निकालना सीख गए। मुद्दे की बात यह है कि चार्जेस निकालना सीख गए, किस capacitor पे कितना चार्ज होगा। अगर मैं कहूँ यार सी टू पे कितना चार्ज होगा, तो सी टू पे वही चार्ज है ना, सी टू पे यही वाला चार्ज है, six C V by eleven. मैं कहूँगा कि सी थ्री पे कितना है तो यही है सिक्स सी वी बाई इलेवन। इस पे कितना चार्ज है तो ये भी सिक्स सी वी बाई इलेवन। इस पूरी ब्रांच पे सेम चार्ज रहेगा, सीरीज में चार्ज ट्रांसफर, चार्ज नहीं बढ़ता है। याद करो जैसे वहां रजिस्टर में अपना लोग करंट को सीरीज में जब होता था उसको नहीं नहीं चेंज करते थे, सीरीज में करंट हमारा सेम रहता था, voltage डिफरेंट डिफरेंट होता था। यहाँ पर पोटेंशियल ड्रॉप तो होंगे सब में अलग अलग, पैरेलल में पोटेंशियल सेम रहता है। याद है ना सबको? याद है?
एट नाइन जीरो।
सारी चीजें क्लियर है ना?
आगे बढ़ जाऊं, आगे बढ़ जाऊं, आगे बढ़ जाऊं। ओके नेक्स्ट देखें, मिट गया सारा। सेवन नंबर क्वेश्चन, या क्वेश्चन बहुत है, जल्दी जल्दी से करो। Parallel plate air capacitor is charged to a potential difference of V volt. After disconnecting the charging battery, the distance between the plate of capacitor is increased using an insulating handle. As a result, potential difference between the plate. Potential difference क्या होगा बताएंगे सब लोग। ओरल क्वेश्चन है ये हमारा। V volt की बैटरी है, V volt की बैटरी है, उसको डिस्कनेक्ट कर दिया, पहले चार्ज कर दिया जा रहा है। सो जो पैरेलल प्लेट capacitor है ना, ये मैं नहीं बताऊंगा, ये तुम लोग अपने से करके बताओगे। एक capacitor है, थ्योरेटिकल क्वेश्चन खुद से फील कर लो जरा। Capacitor हो गया parallel plate capacitor, potential difference V, capacitance C दे दिया। अब इसको जब चार्ज कर दिया तो यहाँ पर चार्ज आ गया सी वी, यहाँ पर माइनस सी वी, सब कुछ समझ में आ गया। अब कह रहा है कि इसके साथ में जो बैटरी लगाई थी उसको डिस्कनेक्ट कर दिया, तो फुल्ली चार्ज जब ये हो गया तो डिस्कनेक्ट करने से अब कोई मसला तो है नहीं, उसके पास चार्ज स्टोर हो गया, C V minus C V, potential आ गया we. Clear है बात या नहीं? अब जब इसको हमने डिस्कनेक्ट कर दिया, डिस्टेंस इसकी बढ़ा दी, distance between the plate of capacitor is increase, distance बढ़ा दी, यानी कि ये capacitor के बीच की जो डिस्टेंस है ऐसे करके बढ़ा दी। तो सोचो C is inversely proportional to D, यानी कि with increase in D C क्या होना चाहिए, सी डिक्रीज होना चाहिए। सी डिक्रीज होगा तो पोटेंशियल क्या होगा बताएंगे जरा, पोटेंशियल पूछा है तो ये सारा ये क्वेश्चन तुम्हारे लिए होमवर्क है, ये क्वेश्चन खुद से करेंगे सब लोग, तब आंसर, आंसर कर दिया होगा तुम लोगों ने। आगे बढ़ाऊं मैं। Capacitor को कंडेंसर भी बोलते हैं, जो पंखे में लगा हुआ होता है वो capacitor या कंडेंसर एक ही बात है। तो यहाँ पर कंडेंसर देख के घबराना मत कि ये तो हमें पढ़ाया ही नहीं है। चलो जल्दी से बताओ। The condenser, uh, two condenser, one of capacity C and other of capacity C by two are connected to a V volt battery. The work done in charging fully both the condenser is. यहाँ पर थोड़ा सा मसला है बेटा, ठीक है, वो मसला क्या है वो दिखा देते हैं। पहले तो मैं यहाँ पर ये दिखा रहा हूँ कि तुम्हारे पास V volt की बैटरी है, इसको चार्ज कितना दिया होगा, इस वाले को, सॉरी, इस पे पोटेंशियल कितना आया होगा यहाँ पर, तो आप कहेंगे V, इस पे भी कितना पोटेंशियल आया होगा तो आप कहेंगे V। बात क्लियर हो रही है? मैं कह रहा कि यार अभी इनके पास में इनिशियली जब ये शुरुआत में लेकर आए थे तो इन, ये अनचार्ज थे, अनचार्ज थे, that means इधर कोई एनर्जी स्टोर नहीं थी, ठीक। जब एनर्जी स्टोर नहीं थी तो पहले तो मैं ये चेक कर ले रहा हूं कि इनका इक्विवेलेंट capacitance कितना है। तो आप लोग ऐसे भी बता सकते हो कि सी इक्विवेलेंट इसका कितना हो जाएगा, थ्री बाई टू सी। बोलो सी इक्विवेलेंट इतना हो जाएगा, एक और पचास पैसे डेढ़ रुपया होगा, डेढ़ रुपया तीन का आधा होता है, सी इक्विवेलेंट हो गया। वी वोल्ट की बैटरी है तो मैं क्यू निकाल सकता हूँ, total Q is equal to C V, total Q is equal to C V, C कितना है थ्री बाई टू सॉरी मैं क्या निकाल रहा हूँ, हाँ चार्ज निकाल रहा हूँ ना, चार्ज। तो Q is equal to C V, C is what, three by two C और V is इतना। तो टोटल जो चार्ज निकल रहा है बैटरी से वो निकल रहा है इतना। सोच के बताओ टोटल चार्ज जो निकल रहा है वो कितना निकल रहा है, three by two C V. बात क्लियर? क्या क्या हो रहा है वो तुम लोग को कंफ्यूजन तो नहीं हो रही है कहीं पर? मैंने यार ये देखा, इनका इक्विवेलेंट सर्किट निकाला, इक्विवेलेंट मैंने इसका वो निकाल दिया, टोटल चार्ज कितना निकल रहा है। यहां तक कोई दिक्कत है? अब चार्ज पैरेलल में ये capacitor लगे, चार्ज को मैं डिस्ट्रीब्यूट कर दे रहा हूं, ठीक। तो सोचो यहां पर चार्ज कितना आएगा इस वाली ब्रांच में, इस वाली ब्रांच में पोटेंशियल डिफरेंस अपना कितना है, इस वाली ब्रांच में पोटेंशियल डिफरेंस बोलो कितना है, V। तो मैं कहूंगा चार्ज Q बराबर CV इस वाली के, इस वाली के लिए वन नाम दे रहे हैं, Q is equal to C V, तो यहां पर कितना CV। यहां पर मैं कहूंगा Q2 कह दे रहा हूं, Q2 is equal to C by two, potential तो अपना ये भी V है, ठीक है। तो अगर मैं यहां से देखूं, अच्छा इसकी एनर्जी की बात कर लूं, चलो बिना चार्ज निकाले भी इसकी एनर्जी की बात की जा सकती है। इसकी एनर्जी कितनी आ जाएगी फाइनली, U final कितना हो जाएगा, U final is equal to half C V square. इस वाली ब्रांच के लिए, इस वाली ब्रांच के लिए इसकी एनर्जी हो गई इतनी, U final वन नाम दे दे रहे हैं। इस वाले के लिए निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, U final half C by two C V, तो इसका भी V है, V square यानी कि one by two times of half C V square. बोले बात क्लियर हो रही है या नहीं हो रही है? तो यार ये वन बाई फोर और ये वन बाई टू टोटल मिला के कितना हो जाएगा, three by four, three by four U final total. Total इनके पास कितनी आ जा रही है, three by four C V square. क्या यहां तक सारे लोगों को बात समझ आ रही है? इसके पास फाइनली कितनी एनर्जी आ जाएगी, इसके पास आ जाएगी हाफ सी वी स्क्वायर और इसके पास आ जाएगी half of half C V square, मतलब हाफ तो है ही है, सी हमारा सी बाई टू है, है ना, और वी तो हमारा पोटेंशियल we है ही है जब ये फुल्ली चार्ज हो जाएगा। तो दोनों की जो एनर्जी है फाइनली वो मैंने जोड़ी तो ये 50 पैसे और ये 25 पैसे मिला के पचहत्तर पैसे बने, that is three by four C V square. Initially energy कितनी थी इनके पास में, इनिशियली एनर्जी कितनी थी, जीरो। तो इनको एनर्जी मिल कितनी गई, three by four C V square. Answer तो ये है three by C V, three by four C V square. लेकिन यहां एक बात और हो सकती थी, ये क्या कह रहा, कह रहा कि work done in charging fully both the condenser, तो जो वर्क डन हो रहा वो एनर्जी स्टोर जो हो रही है वही हो रही है। लेकिन अगर इसने ये कह दिया होता कि work done by battery, work done by battery बताओ टोटल, तो मुद्दा अलग हो जाता बेटा। वर्क डन बाय बैटरी कितना हो रहा है, बैटरी से जो चार्ज जा रहा है वो टोटल चार्ज जा रहा है इतना, three by two C V, बोलो क्लियर है? Three by two C V charge जा रहा है, क्यू, दिस इज क्यू, और वी कितना है मेरा, वो वी वोल्ट की बैटरी है ये, तो आंसर कितना होना चाहिए, three by two C V square. This is work done by battery, मैंने बहुत अच्छे से पढ़ाया है ये तुम लोगों को। वर्क डन बाय बैटरी हो रहा three by two C V square, लेकिन एनर्जी स्टोर कितनी हो रही है, इसका आधा three by four, three by four C V square, तो बाकी की थ्री बाई फोर कहाँ जा रही है, सोच के बताएं, मतलब यार सोच के बताओ कहाँ जाती होगी, तो वो हीट लॉस में चले जाती होगी। तो क्वेश्चन यहाँ पर वेरी कर सकता था अगर उसने कहा कि वर्क डन बाय बैटरी ही बताओ, सिर्फ बैटरी कितना काम कर रही है, तो वो है हमारा three by two C V square, जो कि नहीं पूछा है मैंने, ये एडिशनल निकाल के बताया तुमको। Work done in charging battery, सिर्फ बैटरी को चार्ज करने, सॉरी capacitor को चार्ज करने में कितना जा रहा है, कितना वर्क डन लग रहा है, तो सिर्फ capacitor पे एनर्जी स्टोर जो हो रही है वही वही तो वर्क डन है, बाकी हीट लॉस की बात ही नहीं कर रहा वो। तो बात क्लियर हो रही है। हमारा आंसर क्या है, work done in charging capacitor, capacitor को चार्ज करने में कितना वर्क डन हो रहा है, तो जो एनर्जी स्टोर हो रही है capacitor में वही चार्ज हो रहा है, वही तुम्हारा वर्क डन, वर्क डन है। जल्दी से बोले, इसमें मैंने बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातें बता दी आप लोगों को। बोलो बात क्लियर है, सारी चीज़ें क्लियर हो रही हैं या नहीं हो रही हैं, जोर से बोलो, मिलके बोलो, सारे बोलो। आगे बढ़े, आगे बढ़े, चले आगे बढ़ते हैं। पकौड़े गरम, पकौड़े गरम। If the distance between the plates of parallel plate capacitor is half and the dielectric is double, then its capacity. मैं नहीं बताऊंगा, खुद से कर लोगे, मैं नहीं बताऊंगा, बता दे रहा हूँ। C is equals to K A epsilon naught by D, sorry K A epsilon naught by D, ये फॉर्मूला होता है, ठीक है। नॉर्मली अगर K हमारे पास वन है या कुछ भी है तो C जो होगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है K के और C इनवर्सली प्रोपोर्शनल है D के। तो अगर मैंने क्या किया, सोच के बताओ, पैरेलल प्लेट का डिस्टेंस को हाफ किया, यानी कि D की जगह पे D बाई टू लिया, तो कैपेसिटी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, डबल हो जाएगी। और डायलैक्ट्रिक को डबल लिया तो और बढ़ जाएगी, डबल हो जाएगी, तो टोटल मिला के कितनी हो जाएगी, increase by four percent, four times, capacity will increase by four. K से डायरेक्टली है तो बढ़ाओगे बढ़ेगी, और बढ़ा भी रहे हो, डायलैक्ट्रिक कांस्टेंट को बढ़ा रहे हो ना, डबल कर रहे हो तो डबल हो जाएगी। और कंडेंस ये पैरेलल प्लेट capacitor के बीच की डिस्टेंस को हाफ कर रहे हो तो डी बाई टू करेंगे तो टू ऊपर भागेगा, डबल फिर से हो जाएगी। बात क्लियर हो रही है या नहीं हो रही है? तो कौन सा आंसर हो जाएगा, थर्ड वन।
What is the area of plate of 3 microfarad, uh, 3 farad parallel plate capacitor if the separation between the plates is uh, capacitance दे दी है। वैसे तो ये इतना ज़्यादा, ये ten to the power nine और माइनस मीटर स्क्वायर होगा। इसका, इसका एक बार पीडीएफ खोल कर दिखा, सब में माइनस है मेरे ख्याल से, माइनस होगा, चेक कर लेते हैं, अपने हिसाब से आ जाएगा। फॉर्मूला है C is equal to A epsilon naught by D, यही तो पैरेलल प्लेट capacitor का फॉर्मूला होता है। यहाँ पर capacitance तीन फैरेड की दे रहा है, three is equal to A पूछा है, इसकी वैल्यू कितनी होती है eight point eight five into ten to the power, ten to the power minus का ट्वेल्व है ना, डिवाइडेड बाई डी। डी पूछा है तुमसे, ए पूछा है, D is five M M, D is five M M, लिखो five into ten to the power minus का थ्री। बात क्लियर हो रही है? हाँ सर क्लियर तो हो रही है। तो थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, हाँ, और तीन power ऊपर पहुंची, प्लस की तीन, प्लस की तीन, माइनस की बारह, प्लस की माइनस की नाइन, माइनस की नाइन ए पूछा है, माइनस की नाइन इधर पहुंची, माइनस की नाइन ऊपर पहुंची, प्लस की नाइन, दिस इज प्लस की नाइन, ये पाँच तुम्हारा पहुंचेगा प्लस का, और ये तुम्हारा थ्री पहुंचेगा माइनस का, सॉरी नीचे, ए बराबर इतना हो जाएगा, थ्री से काटो, थ्री वन जा थ्री पॉइंट टू बचेगा, थ्री सिक्स जा eighteen into ten to the power nine metre square. This is the answer. तुम लोग सॉल्व कर लेना यार, वन पॉइंट सिक्स ये फर्स्ट वन दिख रहा है, मैंने थोड़ा सा कैलकुलेशन आ, मार दिया, गोला मार दिया, ठीक है। चले आंसर सही है, पहला वाला है। क्लियर हो रहा है यात्री गड़बड़, यात्री गड़बड़ क्लियर हो रहा है या नहीं? आगे बढ़ो, ग्यारह नंबर हो गया, बारह पे आ जाओ। The dimension of RC, RC का डायमेंशन टाइम के बराबर होता है, सब लोग को याद होना चाहिए। आरसी रूट एलसी और एल वाई सी इस तरीके से कुछ होता है, तुम लोग देख लेना। यूनिट डायमेंशन की शीट पे पेज नंबर दो पे तुम लोगों का लिख रखा है मैंने, ये यूनिट डायमेंशन की शीट पेज नंबर दो पे मैंने लिख रखा है, देख लेना इसको, ठीक है। आर सी रूट एल सी इस तरीके से होगा, तीनों की डायमेंशन टाइम की बराबर होती है। पॉइंट लिख रखा है मैंने स्टार बना के यूनिट एंड डायमेंशन की शीट का पेज नंबर दो या तीन होगा शायद मेरे ख्याल से, आ, एक पेज, दो पेज, तीन, तीन नंबर पेज पे होगा, ठीक है। पेज नंबर तीन पे देखेंगे तो इसमें लिखा हुआ होगा नीचे की तरफ यूनिट्स विथ सेम डायमेंशन, ऐसी कई सारी चीज़ें या फार्मूला विथ सेम डायमेंशन ऐसा कुछ लिखा हुआ है, और वहाँ पर लिख रखा है root L C R C L Y C करके। तो इन सब की डायमेंशन टाइम के बराबर होती है, रिमेंबर, इसको याद कर लेना है, ठीक है। किसके बराबर होगी ये, मस्ट रिमेंबर, पूछा जाता है कभी कभी तुम्हारे एग्जाम में, और आजकल तो नीट का वैसे ही कोई धर्म ईमान नहीं रह गया, घटिया घटिया से क्वेश्चन बना रहा। तो तुम लोग को क्या करना है, ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चन पे थोड़ा सा ध्यान देना है, क्योंकि वो इसी तरीके के क्वेश्चन पूछ रहे हैं। What is the dimension of R C, what is the dimension of stress, what is the, अभी अभी उसमें आईआईटी में पूछा गया है इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है, स्फेरिकल मिरर के लिए कौन सा ऑप्शन सही है। R is equal to F by two पहला ऑप्शन था, F is equal to R by two दूसरा था ये, तीसरा पता नहीं, चौथा पता नहीं, इस तरीके से ऑप्शन थे। ये आईआईटी मेंस का पेपर है इस बार का, 2021, 2021 आईआईटी मेंस के पेपर का क्वेश्चन था ये।
आज बेचारे का पेपर था।
आ, बेटा ये स्टार्ट होगा उमर हमारा 2022 के लिए स्टार्ट होगा मई में, मई से स्टार्ट कर देंगे हम लोग offline वाला, online भी स्टार्ट कर देंगे जल्दी, online वाला इस बार और अच्छे से करेंगे। तो ये मेंस का लेवल देख रहे हो कितना घटिया घटिया हो गया, F is equal to R by two type के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं तुमसे। चलो खैर आगे बढ़ते हैं हम लोग, तेजी से आगे आ जाओ। अगला क्वेश्चन है minimum number of 8 microfarad capacitor and 250 volt capacitor used to make a combination of 16 microfarad and 1000 volt। मुद्दे की बात यहां पर यह है कि कह रहा कि 8 माइक्रोफैरेड है मेरे पास, टोटल मिला के कितना माइक्रोफैरेड, 8 माइक्रोफैरेड, और पोटेंशियल कितना है एक एक का 250। मुझे इनके कॉम्बिनेशन से, मुझे इनके कॉम्बिनेशन से 16 माइक्रोफैरेड बनाना है। ऐसे तो मैं दो पैरेलल capacitor लगा दूं 8 और 8 के तो 16 मिल जाएगा, लेकिन पैरेलल में दो लगा दिए तो 250 ही तो रहेगा, पोटेंशियल 250 ही रहेगा दोनों के अक्रॉस, है ना। मुझे कितना चाहिए पोटेंशियल, 1000 चाहिए। तो पहले मैं पोटेंशियल को वेरी वो कर ले रहा हूँ कि भैया मुझे पोटेंशियल कितना कितना मिलेगा, है ना। पोटेंशियल कैसे मिल सकता है मुझे 1000, एक से मुझे कितना पोटेंशियल मिल रहा है 250। अगर मैं सीरीज में ऐसे करके लगा दूं एक, तो यहाँ के अक्रॉस मुझे पोटेंशियल कितना मिला 250। फिर मैंने एक और लगाया, फिर से मुझे कितना मिल गया 250, बोलो हाँ या ना, ये 250 मिल गया। फिर एक लगाया, फिर से 250 मिल गया, फिर एक लगाया, फिर से 250 मिल गया, है ना। तो मेरे को चार capacitor लगाए जब मैंने, तो मुझे इनका टोटल पोटेंशियल यहां से लेके ए पॉइंट से लेके बी पॉइंट तक कितने का मिल गया, 1000 का मिल गया। अब मैं पैरेलल में कितने भी लगाऊंगा मेरा पोटेंशियल 1000 ही रहना है। तो 250, 250, 500, 500, 750, 750 और ये 1000। बात क्लियर हो रही है? थे कितने कितने के, 8, 8, 8, 8। अब यहां मैंने capacitance देखी, 8 8 की 4, 8 8 की 4 और 4 4 की 2, यानी कि इसका इक्विवेलेंट capacitance मेरे को कितना मिला, 2 माइक्रोफैरेड, लेकिन पोटेंशियल मुझे मिल गया 1000, है ना। अब मैंने यहां पर देखा ये 2 का हो गया, मुझे चाहिए कितना, 16 का, तो मैं फिर से ऐसे ही कर दे रहा हूं, इनको पैरेलल में ऐसे ही लगा दे रहा हूं। बोलो ये भी 8 8 8 8, पूरा इसका कॉम्बिनेशन का capacitance कितना मिला 2, इसका भी कितना मिला था 2। अब ये 2 और 2 कितने हो गए 4, फिर अगली सीरीज लगाऊंगा 6, अगली सीरीज लगाऊंगा 8, अगली लगाऊंगा आठ और दो दस, तो मेरे को सोलह चाहिए ना, सबको जोड़ना है, तो मैं कितना कितना लगाऊं, दो, दो चार, दो छः, दो आठ, दो दस, यार सही कर रहा हूँ मैं, दो का ही तो मिल रहा, हम्म, दो चार चार सही तो है, एक उसमें कितने लग रहे हैं, एक दो तीन चार, हाँ ठीक है। तो यहाँ पर कितनी लाइनें लगेंगी, दो दो, दो चार, दो छः, दो आठ, दो दस, दो बारह, दो चौदह और दो सोलह, ये लगेंगी इतनी लाइन, एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, चार लाइन, पांच लाइन, छह लाइन, सात लाइन, आठ लाइन। मेरे को लाइन कितनी लगेंगी, आठ लाइन। और एक लाइन में कितने capacitor हैं, एक दो तीन और ये चार, चार capacitor हैं, लाइन लग रही है आठ की, तो टोटल मिला के एट फोर जा थर्टी टू, कितने capacitor लगेंगे, थर्टी टू capacitor लगेंगे। बात क्लियर हो रही है? कई सारों ने तो दे भी दिया होगा आंसर, किसी ने नहीं दिया, दोस्त हो रखे हो। जल्दी से बोलो हाँ या ना, तेजी से बोलो, मजा आ रहा है, जल्दी से बोल रहे हैं। ओके आगे बढ़ता हूँ, फोर्टीन नंबर पे पहुंचो। Three capacitor of capacitance तीन दस पंद्रह are connected in series to a voltage इतना इतना, चार्ज ऑन पंद्रह, चार्ज सब पे सेम रहता है। यात्रीगण ये कैसे घटिया घटिया क्वेश्चन पूछ रहे हैं एम्स वाले, देखो तो एम्स दो हज़ार में आया है, बीस साल पुराना, इक्कीस साल पुराना है, लेकिन है तो एम्स का ही, क्या फर्क पड़ता है। तो मुद्दे की बात यह है कि अगर सीरीज में लगा दिए तो चार्ज तो अपना कैसा होना है, सेम होना है। लो लगा दो, ये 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 तीन लगा दिए, दिस इज तीन, दिस इज दस, दिस इज पंद्रह, ठीक। हाँ पोटेंशियल कितना, सौ वोल्ट का पोटेंशियल लगा दिया, लो दिस इज ऑफ हंड्रेड वोल्ट। बात क्लियर हो रही है, हंड्रेड वोल्ट का क्या बस हंड्रेड वोल्ट का पोटेंशियल लगा दिया हमने यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर इक्विवेलेंट capacitance देख लें, इक्विवेलेंट capacitance कितना होगा, one by three plus one by ten plus one by fifteen, है ना। तो चाहो तो ऐसा भी कर लो, थ्री टेन या thirty upon thirteen, thirty upon thirteen और कर लो यार, तुम्हारा मन है। One by three plus one by ten plus one by fifteen, ये वन बाई सी इक्विवेलेंट है, ठीक। सिंप्लीफाई करो, तीन दस पंद्रह, तीस कर दूं, तीस एल सी एम, यहाँ से दस, यहाँ से तीन और यहाँ से दो, ये हो जाएगा पंद्रह, पंद्रह बाई तीस कितना होगा, वन बाई टू, यानी कि सी इक्विवेलेंट कितना आ जाएगा, टू माइक्रोफैरेड। बोलो बात क्लियर हुई या नहीं हुई, जल्दी से बोलो हाँ या ना। दो माइक्रोफैरेड का capacitor, अ, यहाँ पर हो गया और बैटरी हो गई इसकी सौ वोल्ट की, तो Q is equal to C V, C कितना दो, वी कितना सौ, तो कितना हो जाना है बेटा दो सौ माइक्रो कूलाम, दो सौ माइक्रो कूलाम, दो सौ माइक्रो कूलाम, सब पे कितना कितना रहेगा, दो सौ माइक्रो कूलाम का रहेगा, सब पे दो सौ माइक्रो कूलाम।
जल्दी से बोलो। कतई जहर सही, चलो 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 चलो, कतई जहर। आ, तेजी से बताओ आंसर क्लियर हुआ या नहीं हुआ? अंदर तुम पढ़े हो ना मुझसे, अंदर गेमिंग तुम पढ़े हो ना मुझसे, पढ़े हो कभी ऑफलाइन में? चले नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, अगला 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 अगला, जल्दी से आ जाओ तेजी से। अरे क्या स्पीड तेज तो नहीं है मेरी? स्पीड तेज तो नहीं है? आगे बढ़ो यार, कोई जवाब नहीं देता तुम लोग तो। एक चौदह क्वेश्चन हुए हैं अभी, बीस कराना है। लो ज़रा यहाँ पर बताओ चेंजेस में किस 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 में चेंज आ रहे हैं। देखो ज़रा फोटो फील करो और करोगे खुद से। ये तुम्हारी प्लेट है, प्लेट का एरिया यहाँ पर ए, ए वन है, ये ए टू दिख रहा है, और डी तो तुम्हारा दोनों के लिए सेम ही है, डी सेम है। डी सेम का मतलब क्या होता है? सीरीज की पैरेलल। जल्दी से बताओ डी सेम का मतलब क्या होता है? सीरीज की पैरेलल। तो आप कहेंगे डी सेम का मतलब, डी सेम का मतलब सीरीज, ए मतलब डी में चेंज का मतलब, यार मैं क्या क्या बताते रहते हो तुम लोग, डिस्टर्बेंस बहुत क्रिएट कर रहे हो। डी सेम का मतलब किसमें हो गया? मतलब डी चेंज का मतलब यार, डी चेंज है तो किसमें लगे हैं? सीरीज में लगे हैं। और अगर एरिया चेंज हो रहा तो जल्दी से पैरेलल। चलो यहाँ का एरिया क्या कह रहा है? Two material of dielectric constant K one and K two are filled between two parallel plate capacitor as shown in the photo. अच्छा बराबर बराबर लगे हुए हैं, ठीक है। यहाँ पर इसका एरिया है ए बाई टू, इसका है ए बाई टू, आधा आधा, लेकिन डी दोनों के लिए सेम है। तो इसका capacitance सी वन अगर निकालोगे तो क्या आ जाएगा? K one A by two epsilon naught by D, यही तो। और इसके लिए क्या आ जाएगा? C two K two A epsilon naught by two D. Simplify कर लोगे, सीधे सीधे जोड़ देंगे तो क्या मिलेगा? सीधे सीधे C one plus C two, C equivalent, क्योंकि ये काय में लगे हुए हैं, जल्दी से बताओ दोनों काय में लगे हुए, एरिया में चेंज हो रहा है ना, एरिया में चेंज, इसका मतलब पैरेलल में, और पैरेलल में अपने क्या होते हैं, ये सीधे सीधे जुड़ जाते हैं। पैरेलल में क्या होते हैं, ये सीधे सीधे जुड़ जाते हैं। तो सीधे सीधे जोड़ने के लिए देखो A epsilon naught by two D दोनों में कॉमन है, A epsilon naught by two D common बनेगा क्या, K one plus K two. बोलो हाँ या ना, जल्दी से तेजी से बताएँ, क्लियर हुआ और नॉट क्लियर हुआ? बहुत सही, बहुत सुंदर, वाह वाह वाह, मजा आ गया, समझ आया, तेजी से बोले।
जल्दी जल्दी बोलो, क्लियर बा? आगे बढ़ते हैं, स्क्रीनशॉट लेते रहो सबके, वरना दोबारा देखना पड़ेगी video. A conducting sphere of radius 10 centimeter is charged with 10 microfarad. Another uncharged sphere of radius 20 centimeter is allowed to touch it for some time. After that, if the sphere are separated, then surface density of charge on the sphere will be in the ratio. हाँ, तुमसे पूछा क्या है यार, तुमसे पूछा क्या है, देखो जरा पढ़ के बताओ। तुम क्वेश्चन को, बड़ा क्वेश्चन दिखा वहीं पर तुम डर गए। कौन सा क्वेश्चन है? एम्स 2002 का, एकदम ऐसा क्वेश्चन है कि नहीं है बताओ, हाँ या ना? सर है तो। मैंने कहा ऐसा करो, कैसा करो, ऐसा करो, एक स्फीयर है इतना इतना, उसको चार्ज दे दिया इन्होंने, ये चार्ज दे दिया। दूसरा कैसा है, अनचार्ज। तो अगर ये कंडक्टिंग स्फीयर है तो इसकी capacitance सी वन बराबर दस माइक्रो कूलाम ले लूं, हाँ सर ले लो, आपका मन। दूसरा अनचार्ज है, सी टू बराबर मैं जीरो ले लूं, हाँ सर ले लो, ठीक बा। अब सोचो जरा कि इनका जो पोटेंशियल है वो यहां से देख के बताओगे, मैं, मैं, मैं छोड़ सकता हूं इस क्वेश्चन को, तुम लोग खुद से सोच के बताओगे क्या है। जो हम पैरेलल प्लेट में कर रहे थे वही इसमें भी हम कर सकते हैं, है ना। चार्ज तो अपना कंजर्व ही रहना है। अभी इनिशियल चार्ज बताओ कितना है, दस, तो final should be equal to, final should be equal to दस, हाँ या ना। चलो ऐसा करते हैं, ये रहा मेरा एक capacitor, ये रहा मेरा एक और capacitor, पहला वाला दस सेंटीमीटर, दूसरा वाला ये, तो मैं इसको उल्टा कर दे रहा हूँ भाई, मिट जा, ओके। कभी कभी आते हो, अभी आए हो तो बड़े होके आए हो, बॉर्नवीटा खा के आया। सुनो ज़रा, पहला वाला है दस का और दूसरा वाला है बीस का, radius R one R two. मैं यहाँ से देखूँ यार क्यू वन, तो आपको क्यू वन दिख रहा है दस माइक्रो कूलम, क्यू टू की बात करूँ तो कितना दिख रहा, जीरो दिख रहा है, क्यू टू अपना जीरो, ठीक। अब मैं यहाँ से देख रहा, मैंने कहा यार सी बराबर बताओ, तो सी बराबर क्या आ रहा, four pi epsilon naught R one, और यहाँ से सी टू की बात करूं तो वही four pi epsilon naught R two. बात क्लियर वाह। ये सी वन, तो क्या मैं ऐसे कह सकता हूं कि C one upon C two, C one upon C two is equal to R one upon R two, simply कह सकता हूं कि नहीं? हाँ सर कह तो सकते हो, मन है आपका। अगर ये C one upon C two is equal to R one upon R two है तो पोटेंशियल बता सकते हैं, सी वन का पोटेंशियल बताएंगे, इसका पोटेंशियल बताएं, V is equal to कितना होगा, V is equal to Q by C, that is Q by C, C is directly proportional to R, तो C की जगह मैं क्या रख दूंगा, आर वन रख दूं, बात क्लियर है? सी टू हमारा कितना है इनिशियली? जीरो है। तो इनिशियल अगर मैं चार्ज देखूं तो इनिशियल चार्ज मेरे को यहां पर दिख रहा है दस माइक्रो कूलम का और यहां वाले पे दिख रहा है जीरो। फाइनली चार्ज ट्रांसफर होगा अगर मैं इसको कनेक्टिंग वायर से जोड़ दूंगा। आफ्टर कह रहा है टच करा दिया, तो इसको हमने क्या किया, कनेक्टिंग वायर से जोड़ दिया। टच कराने का मतलब वायर से जोड़ देना। वैसे ही जैसे हमने पैरेलल प्लेट capacitor को इसको चार्ज किया था, फिर इसको हमने दूसरे वाले को चार्ज किया था, कनेक्ट कर दिया था, चार्ज ट्रांसफर होने लगा था, तब तक ट्रांसफर हो रहा था जब तक कि दोनों का पोटेंशियल कैसा ना हो जाए, सेम ना हो जाए। तो जब ये चार्ज का ट्रांसफर हुआ, पोटेंशियल सेम होके कितना आ गया, वी आ गया। मैंने कहा पोटेंशियल देख लेते हैं, इसका पोटेंशियल भी वी और इसका पोटेंशियल भी वी। तो मैंने कहा यार इनिशियली अगर चार्ज मेरा दस माइक्रो कूलम है तो फाइनल भी मेरा कितना रहना चाहिए, दस ही रहना चाहिए। तो मैंने यहाँ पर क्या किया, मैंने यहाँ फाइनल चार्ज दस को, इनिशियल चार्ज दस को फाइनल चार्ज से दे दिया। मैंने कहा C one plus C two, C one plus C two, C one plus C two और यहाँ पर कितना दे दिया, वी। बात क्लियर हुई? हाँ सर हो गई। तो कॉमन पोटेंशियल जो आया वो मेरा कितना आया, ten by C one plus C two. C one की जगह पे मैंने कितना लिखा, आर वन, सी टू की जगह मैंने कितना लिखा, ट्वेंटी। तो मैं सीधे सीधे कितना रखा, वन बाय थर्टी, यानी कि वन बाई थ्री टाइम्स आ गया। पोटेंशियल जो आ गया वो वन बाई थ्री टाइम्स आ गया। सही बात है या नहीं है? Then after that if the sphere separated surface density on of the charges on the sphere will be, दोनों स्फीयर पे पूछिए चार्ज डेंसिटी। पोटेंशियल समझ आ गया, इतना इतना हो गया, वही सेम पैटर्न लगा रहा हूं मैं। पोटेंशियल इतना हो गया तो मैं अब चार्ज देखूंगा, चार्ज इस पे कितना है, इस पे क्यू चार्ज पहले कितना था दस, अभी कितना, जब इस पे पोटेंशियल कितना था वी था पहले पोटेंशियल, इसका नाम वी डैश दे दें, वी डैश, और ये वी डैश बराबर वन बाई थ्री वी कर दे रहा, ठीक। तो अगर इस पे चार्ज क्यू दस था तो अब इस पे चार्ज कितना रह जाएगा, तो Q is equal to C V लगाऊं मैं, C कितना है मेरा, वही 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 C, C की जगह पे मैं कितना लगाऊं, C मेरा कितना था यार दस, और V कितना था वन बाई थ्री। चार्ज कितना हो गया टेन बाई थ्री। सोचो चार्ज इस पे कितना हो गया टेन बाई थ्री, टोटल कितना था टेन था, इन भाई साहब के पास कितना रह गया टेन बाई थ्री, तो इन भाई साहब के पास कितना आ गया, तो आप कहेंगे ट्वेंटी बाई थ्री आ गया आफ्टर टचिंग। आफ्टर टचिंग कितना आ गया ट्वेंटी बाई थ्री। टोटल चार्ज से देखो शुरुआत में चार्ज कितना था दस, इनके पास जब वी पोटेंशियल हुआ, वी डैश पोटेंशियल हुआ, फाइनल कॉमन पोटेंशियल, भाई साहब का भी वी डैश हो गया, तो इनके पास जो चार्ज आ गया वो कितना हो गया क्यू डैश बराबर ten by three, ten by three इनके पास रह गया, दस था दस बाई तीन रह गया, इनके पास जीरो था तो बचेगा कितना ten minus ten by three that is twenty by three इनके पास चार्ज रह जाएगा। बात क्लियर हो रही है? हाँ सर हो तो रही है। अब कह रहा है सर आ, क्या पूछा है, रेशो पूछा है सरफेस चार्ज डेंसिटी का, तो ratio of surface charge density that is sigma one upon sigma two. ये सिग्मा वन क्या होता है क्यू बाई ए, यानी कि Q one by A one into Q two by A two, यही तो पूछा है, सॉरी ए टू।
यही तो पूछा है। हाँ सर पूछा तो यही है। तो सिग्मा वन अपॉन सिग्मा टू अगर अपन को निकालना है तो क्यू वन कितना है हमारा, क्यू वन मतलब नया वाला, तो क्यू वन है हमारा टेन बाई थ्री लिख दिया। क्यू टू की बात करें तो क्यू टू हमारा कितना है, तो वो है हमारा ट्वेंटी बाई थ्री, ठीक, हाँ सर है। ए टू की बात करें, ए, ए, ए क्या है, ए है पाई आर स्क्वायर, तो पाई तो पाई कैंसिल कर देगा, आर इज व्हाट ट्वेंटी, ट्वेंटी का स्क्वायर अगर हम देखेंगे तो ये हो जाएगा फोर हंड्रेड, और यहाँ पर ए वन कितना होगा, सिर्फ टेन का स्क्वायर हंड्रेड। बात क्लियर? हाँ सर, थ्री से थ्री को शहीद किया, ये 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 कैंसिल हुआ, ये ये कैंसिल हुआ, यहाँ से काटा आया टू, तो sigma one upon sigma two is equal to two is to one. सिर्फ वही वाला फॉर्मूला लगाना है यहाँ पर, थोड़ा सा टफ लगेगा तुमको, इतना टफ भी नहीं है वैसे तो, थोड़ा सा लग सकता है। Two is to one, answer clear हुआ या नहीं हुआ? टू इज टू वन, तरीका वही है, बस यहाँ पर तुम्हें देखो करना क्या था, यहाँ पर अगर तुम capacitance इस फॉर्मूले से निकालते पूरा पूरा तो तुम झाग छोड़ देते, कर ना पाते, क्योंकि यहाँ पर यार फोर पाई एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू रखेंगे तो फिर आगे पीछे हो जाएगा, बहुत घिचपिच हो जाएगी। मैंने सी वन की जगह सीधे सीधे आर वन रखा, सी टू की जगह सीधे सीधे are to रखा, और सीधे यहाँ पर क्या था ना, कैंसिल हो जानी थी चीज़ें, जो इसके लिए थी वही इसके लिए थी, इसलिए मैंने सीधे आर वन और are to का फैक्टर लगा दिया, बाकी फोर पाई एप्सिलॉन नॉट का फैक्टर ही यूज नहीं किया। बताएँ चीज़ें क्लियर हैं? इस क्वेश्चन को घर पे खुद से करेंगे बेटा लोग, इस क्वेश्चन को घर पे खुद से करेंगे, स्क्रीनशॉट ले लें, स्क्रीनशॉट ले लें, घर पे करेंगे खुद से। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्सटीन के बाद सेवनटीन नंबर, मैं बताऊं या तुम बताओगे? सब चार चार के हैं, बस ये वाला जो सी टू है ये दस का है, कहाँ गया ये वाला? सब है चार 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 चार, दिस वन दस, इसमें कोई करंट फ्लो नहीं होगा, आंसर इज फोर। हाँ या ना? जल्दी से बोलो, मैं बताऊं या खुद से बताओगे? एम्स दो हज़ार दो कर लोगे? आगे बढ़ो, सत्रह अठारह, चालीस माइक्रोफैराड का capacitor है और defibrillator is charge to तीन हजार volt, energy store in the capacitor is sent through the patient during a pulse of इतना इतना power डिलीवर्ड। तो तुमसे क्या पूछा है यार, एनर्जी स्टोर निकाल दो, हाफ सी वी स्क्वायर लगा के बाई टी कर दो। पी बराबर क्या होता है, एनर्जी बाई टाइम होता है। एनर्जी जो भी स्टोर हो रही है इससे हाफ सी वी स्क्वायर लगा के, हाफ सी वी स्क्वायर लगा के जो भी एनर्जी स्टोर हो रही है बाई टू, टू मिली सेकेंड कर दोगे, आंसर आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? मैं बताऊं या तुम खुद से करोगे?
Five capacitor each of capacitance value C are connected as shown in the photo. The ratio of capacitance between P and R, P and R and then capacitance between Q, P and Q. Ratio पूछा है ना, रेशो पूछा है, ध्यान से देखो जरा। पहले किस किस का निकालूं, P और R के बीच का निकालूं, तो P और R के बीच में, तो ये तीन हमारे सीरीज में, ये दो हमारे सीरीज में, इन तीन का सीरीज में पहले कितना बनेगा, पहले बनेगा C C C that is C by three, और ये हमारे सी बाई टू, तो इनका जो होगा अब ये पैरेलल में हो जाएंगे, तो सी बाई थ्री और सी बाई टू को पैरेलल में जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, C by three plus C by two, तो कितना आ जाएगा बेटा, six two three five, five C by six. पहले आया हमारा सी इक्विवेलेंट किस किस के बीच का आ गया, ये पी और आर के बीच का आ गया। अब कह रहा पी और क्यू के बीच का देखो, तो पी और क्यू के बीच में ये हो जाएगा सी बाई फोर और वो हो जाएगा सी, तो C by four plus C, four one जा four plus one, five by four C, C equivalent, ठीक, सी इक्विवेलेंट हो गया। अब ये हो गया किस किस के बीच का, पी और क्यू के बीच का। बात समझ आ रही है या नहीं आ रही है? तो दोनों का रेशो पूछा है यार, दो को, दो क्वाड़ी का क्वेश्चन है। C equivalent of P Q P R upon C equivalent of P Q is equal to कितना होगा, P R five by six और यहाँ पे फाइव बाई फोर सी, ये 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 cancel, four by six that is two by three. कौन सा ऑप्शन, थर्ड ऑप्शन। जितने भी ऑप्शन लगा रहे हैं थर्ड ही आंसर आ रहा, टू बाई थ्री। बढ़िया, आगे बढ़े आगे बढ़े, स्क्रीनशॉट मारते रहो बेटा, आगे बढ़ते जा रहे हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा थ्री capacitor, और भैया each of capacitance C and of breakdown voltage V are joined in series, the capacitance and breakdown voltage of the combination. अरे भैया सबका पोटेंशियल कितना कितना है, ये capacitor लगाओ, capacitor capacitor capacitor, ये तीन capacitor और इनका इनका खुद का voltage V, इनका खुद का voltage V, इनका खुद का voltage V। घटिया सा क्वेश्चन एकदम। और इनको हमने क्या किया, पोटेंशियल देखना था यार, पोटेंशियल देखना था, तो पोटेंशियल V कितना हो जाएगा, V बराबर V plus V plus V यानी कि थ्री वी, और सबका capacitance कितना है C, सीरीज में लगे हुए हैं तो आंसर C इक्विवेलेंट कितना, C बाई थ्री। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। पहले बताओ समझ में आया या नहीं आया, ये बहुत जल्दी करा दिया मैंने, बहुत जल्दी करा दिया, समझ आया या नहीं, जल्दी से बोले समझ आया या नहीं आया। ऑप्शन बताऊं, V तुम्हारा थ्री वी और सी बाई थ्री, यहाँ पर थ्री वी और सी बाई थ्री, C by three, three B, ये वाला यहाँ पर यहाँ स्लैश होगा, ठीक है, यहाँ स्लैश होगा, फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा इसका, ठीक है। चले तो फिर आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। मैग्नेट पढ़ेंगे अगले क्लास में, ठीक है, मैग्नेट पढ़ेंगे, तैयार होकर रहना, और बाकी की शीट लगा लो तुम लोग, ठीक है।